जय हिंद दोस्तों, मैं Raghu Tyagi आज आपको बताऊंगा आपकी धान की खेती में फर्टिलाइजर मैनेजमेंट, मतलब कौन कौन से खाद डालने चाहिए, शुरू से लेके आखिरी तक कौन सा स्प्रे करना चाहिए जिससे आपकी फसल सुरक्षित हो, अच्छी पैदावार हो, चमक आए और दानों में वजन बढ़िया आए। आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आपको लेना है myconet चार किलोग्राम प्रति एकड़, myconet चार किलोग्राम प्रति एकड़। साथ में लेना है मोनोजिंक आपको
पाँच से छः किलोग्राम प्रति एकड़।
किलोग्राम प्रति एकड़। इसके साथ में रखना है डीएपी 40 से 45 ग्राम प्रति एकड़। आपके यहाँ पे 60 से 70 किलोग्राम प्रति एकड़ डीएपी प्रयोग करते हैं, लेकिन myconet अगर आप प्रयोग कर रहे हैं तो उसके साथ में डीएपी का खर्चा आधा हो जाता है, क्योंकि डीएपी के प्रत्येक दाने को घोल के पौधे को उपलब्ध कराने का काम रहता है myconet का। इसके साथ में रूट यानी जड़ों का अच्छा विकास करता है। तो डीएपी आपको रखना है 40 से 45 ग्राम। इसके साथ में अगर आप यूरिया डालते हैं तो 30 से 35 किलोग्राम प्रति एकड़। इसके साथ में आपको पोटाश डालना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि पोटाश का जो काम रहता है वो रहता है पौधे के प्रत्येक भाग को मजबूती प्रदान करना, ताकत देना और दानों में वजन बढ़ा के चमक लेके आना। लेकिन आपके यहाँ पे ज्यादातर देखा जाता है पोटाश डालते ही नहीं। तो पोटाश अगर डालना है तो आप Maha Potash के नाम से जो आता है वो
पाँच से छः किलोग्राम प्रति एकड़।
ये डालना है। रोपाई जैसे 25 से 30 दिन की आपकी पौध तैयार हो जाती है रोपाई के लिए, उस टाइम पे ये सारी चीजें डाल के आप खेत में मिला दें, जुताई करके पलेटा लगा के कीचड़ बना दें। जैसे पानी पहले लगा लिया, पानी लगा के जुताई करके कीचड़ बना लो, पलेटा लगा के रोपाई के लिए खेत तैयार हो जाता है। उस टाइम पे ये चीजें आपको डाल के रोपाई कर देनी है। इससे क्या होगा, आपके myconet अगर मिलाते हो तो पौधों में जड़ों की संख्या बहुत ज्यादा होगी और इसका काम रहता है जड़ों का विकास करके पौधे की जो पौध लगा रहे हो उसको जल्दी से डेवलप करना, सेट करना, उसके साथ में कल्ले ज्यादा से ज्यादा फूटेंगे। इसके बाद में दूसरी बार जब खाद आप डालते हो जमीन में, उस टाइम पे आपको लेना है एक से डेढ़ किलोग्राम स्पार्क, साथ में आपको लेना है BBC यानी Bharat bhumi chamtkar चार किलोग्राम प्रति एकड़। आपकी मार्केट में अगर BBC नहीं मिलता है तो इसके अलावा आप ले सकते हैं Power Zinc, जिसमें Micronutrient का मिक्सचर आता है, वो लेना है आपको
पाँच से छः किलोग्राम प्रति
एकड़। उसके साथ में आप यूरिया मिला के तीनों चीजें स्पार्क, BBC, BBC नहीं मिलता है तो Power Zinc, Power Zinc के साथ में यूरिया मिला के ये जमीन में डाल देना है। और दूसरी बार जब डालो, नमी भरपूर होनी चाहिए, तीन से चार आंगुल पानी आपका होना चाहिए खेत में। लेकिन जिस टाइम पे ये डालते हो, डालने के बाद में ऊपर बाद में एक कोई लकड़ी पीछे या रस्सी टाइप का बांध के और रस्सी पूरे खेत में आपको चला देनी है, जिससे आपके कल्ले फूटेंगे। ये मैं दावा करता हूँ, कल्ले ज्यादा से ज्यादा आपके फूट जाएंगे उस टाइम पे। अच्छी ग्रोथ और अच्छी पैदावार चाहते हैं तो ये नीचे का ट्रीटमेंट हो गया। इसके बाद में ऊपर स्प्रे के लिए मैं आपको बता दूं, पहला जो स्प्रे आपको करना है वो संख्या और दाना बढ़ाने के लिए और पौधे को ग्रोथ देने के लिए, बाली अच्छी आने के लिए, उसके लिए आपको लेना है ट्रिपल नाइनटीन कुबेर के नाम से आता है, उन्नीस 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 एन पी के तीनों चीजें कुबेर के नाम से आपको मार्केट में मिल जाए। वो
चार से पाँच ग्राम प्रति लीटर पानी।
में। उसके साथ में आपको लेना है फिट प्लस।
फिट प्लस आपको एक से डेढ़ एमएल लेना है प्रति लीटर। तो कुबेर फिट प्लस एक से डेढ़ एमएल दोनों को मिला के आपको पानी में स्प्रे कर देना है।
चार से पाँच ग्राम।
फिट प्लस में सारी चीजों का मिक्सचर आता है, इसमें साइटोकाइनिन हार्मोन आता है, जिब्रेलिक आता है, ह्यूमिक आता है, फॉलिक आता है, सारे विटामिन आते हैं, प्रोटीन्स आते हैं और चिलेटेड फॉर्म में Micronutrients आते हैं। मतलब आप 10 चीजों को, 12 चीजों को, 15 चीजों को अलग अलग से जो पौधे को उपलब्ध कराएंगे वो इसमें एक ही साथ सारे पौधे को उपलब्ध हो जाता है, जिससे कि आपके पौधे का प्रत्येक भाग डेवलप करता है, ग्रोथ करता है और अच्छी पैदावार होने के लिए कारगर रहता है। इसके अलावा 12 से 15 दिन बाद दूसरा आपको स्प्रे करना है, उसमें लेना है resipro 2 एम एल प्रति लीटर पानी में मिला के आपको स्प्रे कर देना है। इससे आपकी फसल की जो है काया पलट हो जाएगी। इसके साथ में आप resipro के साथ में जिंक, आप chileted zinc, zinc EDTA के नाम से 12% जो आता है वो आपको 1 ग्राम प्रति लीटर पानी में मिलाना है। इससे आपकी फसल की काया पलट हो जाएगी, दानों की संख्या बढ़ेगी, दानों का साइज बढ़ेगा, वजन बढ़ेगा, उसके बाद में उसकी चमक अच्छी आएगी, जिससे बाजार के भाव भी आपको अच्छे मिलेंगे। इसके अधिक जानकारी लेना चाहते हैं धान के बारे में तो आप संपर्क करें मिस्टर Raghu Tyagi. नंबर नोट कर लें eight nine seven nine two zero seven two four six. एक बार रिपीट कर देता हूं, eight nine seven nine two zero seven two four six. अगली वीडियो में आपको बताऊं, ये तो फर्टिलाइजर मैनेजमेंट हो गया, अगली वीडियो में बताऊंगा आपको कीटों का, रोगों का प्रबंध कैसे करना है, कौन-कौन से रोग आते हैं, उनके लिए कौन-कौन सी दवाई प्रयोग करनी है। जब तक आप इंतजार करें। Thank you.